Guys welcome to back YouTube my channel advance degree. आज हम आपको BSc second year third semester zoology के यूनिट सेवन्थ स्टार्ट करवा रहे हैं। इससे प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको सिक्स्थ यूनिट स्टार्ट कंप्लीट करा दी है, जो इसका लास्ट जो टॉपिक था वो आपका Affinity chromatography था। तो आज हम ये यूनिट स्टार्ट करवाने वाले हैं, जो कि ये आठ नंबर की यूनिट है, आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमें लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा बना है। तो देखिए आज का जो टॉपिक है वो स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री एंड बायोकेमिकल टेक्निक्स है। ये आज का आपकी यूनिट का नेम है। इसमें आज हम टॉपिक पढ़ेंगे जो है वो है colorimetry. तो इसमें क्या है, ये आपके इस यूनिट में कुछ टॉपिक आपसे बहुत छोटे और बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि इसमें आते हैं। तो देखिए जो colorimetry होता है ये दो शब्दों से मिलकर बना होता है, कलरी मीन्स कलर और मिट्री मतलब मेजरमेंट, यानी कि कलर का मेजरमेंट किया जाता है, जिसके द्वारा हम कलर को मेजर करते हैं उसे क्या कहते हैं, उसे colorimetry कहते हैं। जो colorimetry होता है जब हम इसमें लाइट को पास कराते हैं तो आई नोट, तो इसे क्या बोला जाता है, आई नोट कहते हैं। तो जो सॉल्यूशन में लाइट पास कराते हैं तो कुछ अमाउंट में लाइट रिफ्लेक्ट हो जाती है और कुछ अमाउंट में लाइट सॉल्यूशन द्वारा एब्जॉर्ब हो जाती है। तो देखिए मैं आपको डायग्राम की हेल्प से बताऊंगी कि क्या बताया गया है। तो देखिए मान लीजिए ये आपका सॉल्यूशन है, ये क्या है आपका कोई भी बीकर है। तो आपका पहला टॉपिक नेम लिख लेते हैं, वो है colorimetry, यानी कि कलर का मेजरमेंट। तो कोई भी सॉल्यूशन है, मान लीजिए ये क्या है, ये आपका सॉल्यूशन है कोई भी, इसमें मान लीजिए कोई भी रेज आ रही है, लाइट को पास कराया जा रहा है, यानी कि इसमें लाइट को निकाला जा रहा है। तो इसमें क्या होगा, ये आपका क्या है, सॉल्यूशन है। इसके अंदर इसमें कुछ लाइट तो पार हो जाएगी, कुछ लाइट इसमें रिफ्लेक्ट हो जाएगी, कुछ लाइट का रिफ्लेक्शन हो जाएगा, कुछ एब्जॉर्ब हो जाएगी, कुछ लाइट इसमें एब्जॉर्ब हो जाएगी जिसे ए बोला जाएगा, और ऑप्टिकल डेंसिटी भी इसे बोला जाता है, क्योंकि इसके कुछ क्वेश्चन भी निकाले जाते हैं। तो क्या बोला जाता है इसे? ऑप्टिकल डेंसिटी। कुछ लाइट एब्जॉर्ब हो जाएगी, कुछ अमाउंट में लाइट एब्जॉर्ब हो जाएगी, लाइट के सॉल्यूशन क्रॉस करके बाहर निकलती है तो उसे ट्रांसमिशन कहेंगे, जिसे आई ई बोला जाता है। जो ट्रांसमिटेंस कुछ बातों पर निर्भर करता है, कौन सी बातों पर निर्भर करता है, उस सॉल्यूशन में किस तरह की लाइट जो है वो एब्जॉर्ब एब्जॉर्बिंग सब्सटेंस है। दूसरा जो है उस सॉल्यूशन में जो सब्सटेंस है वो कैसा है, वो डाइल्यूट है या कंसंट्रेशन है, उसमें किस तरह की वेवलेंथ है, लाइट को जब हम सॉल्यूशन से पास करा रहे हैं उसकी लेंथ ऑफ पाथ कितनी है। तो इसका ए, कुछ प्रिंसिपल भी है, मैं इसका आपको फॉर्मूला यहाँ पर लिखा देती हूँ। अब ये मैं आपको नोट्स दिखाऊंगी जिसमें से आप ये सभी निकाल सकते हैं। तो ये इसका फॉर्मूला है। तो चलिए अब इसके नोट्स देखते हैं। तो क्या करते हैं, इसमें ने लाइट को पास कराते हैं, आई नोट कहते हैं। जब हम सॉल्यूशन में लाइट पास कराते हैं तो कुछ अमाउंट में लाइट रिफ्लेक्ट हो जाती है और कुछ अमाउंट में लाइट सॉल्यूशन द्वारा एब्जॉर्ब हो जाती है। तो देखिए ये डायग्राम है जो कि मैंने आपको बनाकर अभी सिखाया है। कुछ रेज हमने डाली जो कि रिफ्लेक्ट हो गई, कुछ एब्जॉर्ब हो गई, कुछ ट्रांसमिटिव हो गई, ट्रांसमिटेंस हो गई यानी कि बाहर की ओर निकल गई। तो चलिए अब इसमें आगे इसकी थ्योरी, ये सॉल्यूशन है। तो और कुछ अमाउंट में लाइट सॉल्यूशन को क्रॉस करके बाहर निकलती है, जो ट्रांसमिटेंस जिसे आई ई से प्रदर्शित करते हैं। जो ट्रांसमिटेंस है यह कुछ बातों पर निर्भर करता है उस सॉल्यूशन में किस तरह की लाइट एब्जॉर्बिंग सब्सटेंस है, यानी कि लाइट में जो कह सकते हैं जो मॉलिक्यूल है वो किस तरीके से एब्जॉर्ब कर रहा है, उस सॉल्यूशन में जो सब्सटेंस है वो कैसा है, डाइल्यूट है या कंसंट्रेशन है, या इसकी कंसंट्रेशन कितने है, किस वेवलेंथ की लाइट को हम सॉल्यूशन पर पास करा रहा है, यानी कि उसकी वेवलेंथ क्या है लाइट की, उसकी लेंथ ऑफ पाथ क्या है। तो ये इसका फॉर्मूला है T is equal to I upon I naught. ये इस तरीके से इसका कोई भी क्वेश्चन निकाल लिया जाए। अब बात करते हैं इसके प्रिंसिपल ऑफ colorimetry. यह कलर और इंटेंसिटी की सॉल्यूशन में कलर की डिपेंड करता है। जो कलर की इंटेंसिटी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है या कंसंट्रेशन ऑफ सब्सटेंस पर। तो जो कलर की इंटेंसिटी है वो कंसंट्रेशन पर ऑफ सब्सटेंस है। यह दो नियम पर आधारित है, एक बियर्स लॉ एक लैम्बर्ट्स लॉ है। अगले वीडियो में हम इसके बियर्स लॉ और लैम्बर्ट्स लॉ के बारे में बात करेंगे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें से जो बियर्स लॉ या लैम्बर्ट्स लॉ है ये सात नंबर में बहुत ही आ, देखने को मिलता है। आज के प्रीवियस क्वेश्चन आप देखेंगे तो उसमें सबसे ज़्यादा बियर्स लॉ और लैम्बर्ट्स लॉ ही आपको देखने को मिलेंगे। मैं आपको एक बार और डायग्राम समझा देती हूँ। देखिए, कोई भी कह सकते हैं ग्लास है या कोई भी बीकर है जिसमें सॉल्यूशन भरा है, हम इस पर किसी भी टाइप की वेवलेंथ को पास कराएँगे, यानी कि किसी भी तरीके की लाइट को जो होगा उसे पास कराएँगे। पास कराने के बाद में कुछ लाइट जो होगी, जो वेवलेंथ होगी वो क्रॉस हो जाएगी, यानी कि वो सॉल्यूशन में पार हो जाएगी, कुछ रिफ्लेक्ट हो जाएगा और कुछ एब्जॉर्ब कर ली जाएगी। तो जितनी एब्जॉर्ब करेंगे उसी के अकॉर्डिंग हमें पता चलेगा कि इसमें वेवलेंथ कितने हैं, किसकी कंसंट्रेशन है, जो हमारे पास सैंपल है वो डाइल्यूट है या एच सी एल है, उसकी कंसंट्रेशन कैसी है और वो किसकी वेवलेंथ क्या है, जो हमने लाइट पास कराई उसकी क्या वेवलेंथ है, ये सॉल्यूशन किस तरीके का है, इसमें लाइट किस तरीके की पास कराई गई, इसकी लेंथ ऑफ पाथ क्या है, और बहुत सारे देखेंगे उसके बाद में हम इसे बात करेंगे। इसके प्रिंसिपल को मैंने आपको समझा ही दिया, बियर्स लॉ या लैम्बर्ट्स लॉ अगली वीडियो में बताएंगे। तो थैंक यू गाइस, मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ में। जब तक के लिए आप हमें लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा बना है। गाइस, कुछ व्यूअर्स हमारे बोल रहे थे कि हमारे नवंबर में इंटरनल एग्ज़ाम है, तो आप मुझे कमेंट करके ये बताइएगा आपका सिलेबस कितना एग्ज़ाम में आने वाला है। मैं आपको वही यूनिट पहले कंप्लीट करा दूंगी, उसके बाद में हम कोई यूनिट बची हुई कंप्लीट करा देंगे। तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं आपको बहुत जल्दी वे टॉपिक और वो यूनिट कंप्लीट करा दूँगी। तो थैंक यू गाइस, मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ में। जब तक के लिए आप हमें लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा बना। तो थैंक यू गाइस।